जोकर को लेते हैं। हाँ जी joker.
Hello sir, good good evening.
हाँ जी सर, क्या कहना चाहेंगे?
सर आपने एक मूवी देखी होगी O M G oh my God Paresh Rawal का मूवी था। उसमें एक डायलॉग था मतलब वो अ, Paresh Rawal को नास्तिक बताया एंड में वही गॉड का घुसेड़ा हुआ है। लेकिन उसमें एक डायलॉग था कि रिलीजन वहाँ पे एक इंटरव्यू रहता है उसमें वो इंटरव्यू पूछती है कि धर्म हमें क्या सिखाता है? पहले उसके एक दो डायलॉग है उसके बाद वो बोलता है कि धर्म खाली हमें ये सिखा मतलब धर्म इंसान को एक तो लाचार बना सकता है या फिर आतंकवादी।
हम्म।
तो क्या लगता है इसके बारे में?
धर्म इंसान को लाचार बना सकता है या आतंकवादी? हाँ that's a very good point. हम ये करते हैं अक्सर, ये पॉइंट हम उठाते होते हैं कि मज़हब से एक जो आपको बैसाखी मिलती है, वो बैसाखी आपको लॉजिकली स्पीकिंग ऐसे होता नहीं है। वैसे लोग ऐसा नहीं है कि लोग दुआ करके इंटरव्यू पे नहीं जाते कि हमें जॉब खुद ब खुद मिल जाएगी, दुआ करके घर से काम पे नहीं निकलते कि मनो सलवा ऊपर से उतर जाएगा। लॉजिकली स्पीकिंग होना ऐसे ही चाहिए। अगर आपका स्पेशल गॉड है तो आपको आना चाहिए। फॉर एग्जांपल लॉजिकली स्पीकिंग अगर आपको जन्नत में जाने का शौक है तो आपको फौरन खुदकुशी करके ऊपर जाना चाहिए, नमाज नमाज पढ़ के करके। लेकिन उसका उन्होंने काउंटर निकाला हुआ कि जी हमने तला खुदकुशी रखी भी हराम है इसलिए। लेकिन अगर ना भी होती ना हराम, फिर भी लोगों ने ये काम नहीं करना था, क्योंकि बाकी रिलीजन्स में नहीं है खुदकुशी हराम की सख्त सजा इस तरह नहीं दी गई। तो ये सारे गोल मटोल जवाब जो है, ये असल में ये लॉजिकल सारी जो चीज़ें हैं ये सर्वाइवल ड्रिवन है, जो कि हमारे ये शो करता है कि हमारे बायोलॉजिकल इंस्टिंक्ट जो है वो ज़्यादा स्ट्रांग है। आप मेहनत फिर भी करेंगे अपनी हसूल के लिए, क्योंकि आपका रोज़मर्रा का जो एक्सपीरियंस है वो आपको इस चीज़ का बताता है कि अगर आप घर में अकेले रहते हैं, आपको कोई पानी वहां से उठ के ग्लास में आके इधर टेबल पे आके नहीं आ जाएगा, आपको उठ के लेके जाना पड़ेगा। लाखों दुआएं मांग लें अल्लाह मियाँ से, चाहे आपकी टेलीपैथी पे आपको लगता हो आपको उसके साथ कांटेक्ट चल रहा है, फिर भी आप उठ के ग्लास पानी का खुद ही लेंगे। तो ये क्योंकि this these things rely heavily on on your observational experience, जो आपका ऑब्जर्वेशनल एक्सपीरियंस होता है ये उसके ऊपर एक्सपेंड करता है और आपके सर्वाइवल की इंस्टिंक्ट जो होती है। यही वजह है कि लोग खुदकुशी नहीं करते। अगर हलाल होता तब भी नहीं करनी थी लोगों ने, लेकिन जो अब आ जाते हैं उसके दूसरे जुज़ के ऊपर। लेकिन कुछ लोग एक्सेप्शन हमेशा हर जगह होती है, exception is not the rule. तो एक्सेप्शन जो होती हैं आपकी, वो ये जो आतंकवाद जिनको आप कहते हैं, खुदकुश बमबार जो होते हैं, धमाके कर देते हैं अपने आप को, उनकी एक बड़े तरीके से केयरफुली प्लानिंग होके उनकी ये जब इसरा ये दहशतगर्द तैयार करते होते थे, मैंने एक वीडियो देखी थी, उसमें उसकी ट्रांस वीडियो देखी थी, ट्रांसक्रिप्ट पढ़ी थी, उसमें उनको ये कहा जाता था, वो मैं बल्कि एक मूवी थी शायद, पता ना सीरियाना थी क्या थी, some I read it, watched it, read it somewhere. तो उसमें उन्होंने ये बताया था कि इस तरह ब्रेन वॉशिंग भी होती थी, है अभी भी होती होगी, कि बच्चों को ये कहा जाता था कि आपको, आपने ये बस ये बटन दबाना है, और आपने जब दोबारा आंखें खोलेंगे तो रसूल अल्लाह के साथ आप कप ऑफ टी ले रहे होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, तो बच्चे आज खुश हैं।
हौज़े कौसर हौज़े कौसर से आपको रसूल अल्लाह पानी दे रहे होंगे।
<laughs> यानी हाँ
हाँ जी।
और और एक सर
हाँ, तो ये एक सेकंड, तो इस तरह का ये लालच दे के लोगों को उकसाया जाता वो बच्चे। और ऐसा भी होता था कि बाद में फिर ऐसा भी बहुत ज्यादा होने लग गया कि लोग फिर, क्योंकि सर्वाइवल इंस्टिंक्ट है, मैंने आपको बताया असल में सर्वाइवल इंस्टिंक्ट हमें ड्राइव कर रहा है। ये जो आइडियोलॉजीज हैं ये बड़ी बाद में आई हैं, जो ह्यूमन, ये एक साइड इफेक्ट है ह्यूमन ब्रेन का। हम जब अफ्रीका के जंगलों में थे, जब निएंडरथॉल्स थे, उनकी भी असल सर्वाइवल इंस्टिंक्ट ही ऑर्गेनिज्म को आगे लेके जाता है। आपने बचना है, शेर से दूर भागना है, आपने आग से दूर भागना है, आपको बीमारी लगनी है तो आपने बीमारी के इलाज ढूंढने की कोशिश करनी है, चाहे आप रिलीजियस हो ना हो, आपने जड़ी बूटी से आपका इलाज होता है तो आपने जड़ी जड़ी बूटी से इलाज ढूंढने की कोशिश करनी है। ये सर्वाइवल इंस्टिंक्ट के ऊपर डिपेंड करता है। इसीलिए ये जो हम काम करते हैं, मजहब जो है ये एक आइडियोलॉजी है जो बड़े दिमाग का, हालांकि इट्स वैसे ये वो लगता है जैसे मिसनॉमर है कि बड़े दिमाग का रिजल्ट है <laughs> यानी बड़े दिमाग का ही एक साइड इफेक्ट है, लेकिन अब उससे ज़्यादा हमें अक्ल आ गई कि हमें अब ये इस चीज़ का एहसास है कि मज़ाहिब जो है ये इंसानों ने बनाए हैं, ये एक सोशल कॉन्स्ट्रक्ट है, एक सोशल नज़रिया है, जिस नज़रिए की अब ज़रूरत नहीं है और उसके बगैर भी ज़िंदगी सही गुजर जाती है। तो ये ये है, इसका एक साइड इफेक्ट है ये।
सर उसी मूवी में एंड पार्ट में जब वो मूवी है एथीस्ट के ऊपर ही है, लेकिन लास्ट में गॉड घुसेड़ा हुआ है, तो उस मूवी में जो गॉड बना रहता है अक्षय कुमार, उसके मुंह से एक डायलॉग है लास्ट में है एकदम मूवी के एंड में, कि अगर वो बोलता है Paresh Rawal से कि तुम लोगों से धर्म मतलब मजहब छीन लोगे तो लोग तुम्हें अपना मजहब बना लेंगे। अ, इसके ऊपर मतलब मैं आपके केस में देख रहा हूँ कि people starting believing atheist is religion.
No no, I don't think so. नहीं नहीं, I don't think so. People believing वो ऐसे शुरू में उनको लगता होगा, लेकिन जब जब इसको डिटेल से सुनेंगे, डिटेल से, क्योंकि उससे यही डिपेंड करता है ना कि जो आपके हो सकता है ऐसे एथियस्ट थिंकर, मैं वो देख रहा था इस वक्त, according to some estimate one billion के करीब इस वक्त लोग एथियस्ट, एग्नोस्टिक या जिनको जिनका कोई ऑर्गेनाइज रिलीजन से ताल्लुक नहीं है, वन बिलियन के करीब लोग हैं, which is quite a big number. और यही नंबर मैं कंपेयर करने की कोशिश कर रहा था इन द ईयर 1900, तो पॉइंट थ्री मिलियन, ये वो एक क्रिश्चियन इंस्टीट्यूट था उसकी स्टडी थी, पॉइंट थ्री मिलियन एथियस्ट थे और थ्री मिलियन एग्नोस्टिक थे सिर्फ, और स्पिरिचुअल का कोई पता नहीं उसके अंदर नहीं था रिजल्ट। तो यानी इतनी जो ये बड़े मजे से कहते हैं ना फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन, ये फास्टेस्ट ग्रोइंग रिलीजन इस्लाम नहीं है। तो ये रिलीजन जो फैल रहा है इतनी तेज़ी से, और ये एक डिज़ायर है लोगों में स्पिरिचुअलिटी की, लोगों की डिज़ायर है कि किसी और चीज़ को, तो ये ऐसे होता है कि एथियस्टों को भी अपने पैगंबर बनाने लग जाए, जी ये एथियस्ट, मैं इसकी बात को मानूंगा। हम इसको डिस्करेज करते हैं, और जितने आपको एथियस्ट इन्फ्लुएंसर्स मिलेंगे वो आपको यही कहेंगे भाई अपनी अकल को खुद इस्तेमाल करो, हम आपको लॉजिक जो देते हैं, लॉजिक हम आपकी क्लैरिटी दे सकते हैं, लेकिन आपने फैसले अपने खुद करने हैं। हम आपके कोई पीर बाबा नहीं है, हम आपके कोई वो नहीं है, कोई हमारे पास सुपर नेचुरल पावर नहीं है, हम कभी आपके ख्वाब में आके आपके कमर की हड्डी, कमर में जो तकलीफ है उसको दूर नहीं कर सकते, कोई ऐसी चीज़ नहीं। और एथियस्ट डजंट बिलीव इन, ये वो स्लम्बर है जिससे हम जाग जाएंगे विद इन अ जनरेशन और टू, क्योंकि कुछ बैगेज होता है हमारे ऊपर भी, हम क्योंकि हम भी इसी कल्चर की पैदावार हैं, ये बैगेज है हम पे जो कि अगली जनरेशन में होपफुली ख़त्म हो जाएंगे।
अ, एक लास्ट जो अभी करंट चल रहा है इंडिया में, कर्नाटका हिजाब का, उसी के ऊपर जो अभी महाराष्ट्र स्टेट में एक अ, चालू हो गया है कि जो अभी लास्ट कॉल में जो अ, क्या भोंगा बोलते हैं ना, उसमें से अजान अजान आती है, उसी के ऊपर उसके विरोध में सब जगह चल रहा है कि अजान होनी नहीं चाहिए उसके ऊपर, और उसका स्टार्ट भी हो गया है अहमदनगर से शा- शायद। तो उसके बारे में कुछ
अजान तो वाकई नहीं होनी चाहिए, अजान तो वाकई नहीं होनी चाहिए, इसके तो मैं बिल्कुल खिलाफ हूँ। ये तो लोगों के कानों में जा रही है बात, ये इसका अब अजान भी इसको भी कहते हैं इसेंशियल है हमारे बिलीफ के लिए, कोई इसेंशियल नहीं है बिलीफ, मोबाइल फोनों पे लगा लो आप।
सर ऑफिशियल बैन हो गया।
तो चलें, ओके, बहुत शुक्रिया सर, thank you. अच्छा, जिस दिन बीजेपी यह काम करेगी ना, उस दिन मैं बीजेपी का फैन बनूंगा, जब इन्होंने अजान को बैन कर दिया ना। सॉरी, कोई कोई अजान नहीं होनी। स्टोइक, आपका क्या ख्याल है इस बारे में?
ये थोड़ा-सा नाज़ुक मामला है, इसको इस तरह देखें मैं एक चीज़ जो बिलीव कर हाँ, नाज़ुक सूरत-ए-हाल है इसको क्योंकि मसला मसला पता है क्या होता है?
बड़ी नाजुक सूरत हाल है। डंडा पेलो है।
देखें हारिस जब आप जब एक कोई कोई भी कम्युनिटी अगर वो माइनॉरिटी में होती है ना और अगर मेजॉरिटी की तरफ से कोई ऐसा इक़दाम किया जाए जिससे वो ऑप्रेस्ड फ़ील करे, तो वो फिर वो चीज़ वो ख़त्म उसको एक्सेप्ट नहीं करती वो बल्कि और रद्द-ए-अमल शो करती है। तो ये हार्ट्स एंड माइंड्स की गेम है, इसको चाहिए कि ये आहिस्ता-आहिस्ता इनके अंदर ये ए, मामलात इनको
हार्ट्स एंड माइंड इतना आराम से, हाँ, लेकिन हार्ट्स एंड माइंड में अगर पचास साल लग जाते हैं कुछ आर्ग्यूमेंट्स की बेस पे, आर्ग्यूमेंट्स की बेस पे आपको फिर भी फोर्स करना पड़ता है।
हुँ। हुँ।
जब भी आप ये कहते हैं कि काला इंसान और गोरा इंसान बराबर है और काले को उसी बस में साथ बैठने की इजाज़त है, उसको खड़े होके गोरे के लिए सीट खाली नहीं करनी।
हुँ।
आर्ग्यूमेंट्स आए, पॉपुलराइज किए गए विद इन जो कर सकते थे in the fifties and forties में, तो उसके बाद उन्होंने फिर उसको डंडा भी फेरना शुरू किया।
हुँ।
हर कोई तो उस वक्त कन्विंस्ड नहीं था, जो सफ़ेद फाम जो सुप्रीमेसिस्ट थे वो उस वक्त कन्विंस तो नहीं थे, लेकिन वो डंडा उनको फेरना पड़ा फिर भी on the back of a strong argument.
हाँ।
Strong argument फिर भी होगा। इसीलिए हम कहते हैं कि टुन्नी ये काम नहीं कर सकते if you single out one person. ये मैं जो भी बात कर रहा था सख्त इस हिजाब के खिलाफ, वो इसीलिए कर रहा था, मुझे इंप्रेशन ये दिया जा रहा था टुन्नी आके कि नहीं जय श्री राम बड़ा अच्छा नारा, अल्लाह अकबर बुरा, और नहीं, तब मुसलमान will feel वो they will feel targeted आपने स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट की बेस के ऊपर करना कि हमने सारे रिलीजियस सिंबल्स उड़ा दिए।
नहीं, वो बात आपकी ठीक है, लेकिन वो सफ़ेद फ़ार्म वाला मसला ये था ना कि वो उसमें जो जो काली ए, वाले काले लोग थे वो माइनॉरिटी में थे, तो उसमें एक माइनॉरिटी को हक दिया जा रहा था किसी चीज़ का, तो ऐसा नहीं वो उसमें उल्टा था ना डायरेक्शन डायरेक्शन से भी बहुत फ़र्क पड़ता है क्योंकि जो कम्युनिटी ये तो हमने देखा है कि even मुसलमान भी जब कहीं बाहर जाते हैं और कट्टर इतनी पाकिस्तान में नमाज़ें नहीं पढ़ते जितनी इधर जो है ना बर्मिंघम आके पढ़ते हैं।
तब हाँ I understand हाँ लेकिन इधर भी लेकिन वो उधर भी खाम हट भी जाते हैं इधर। लेकिन चलें।
हाँ, हट भी जाते हैं, यानी कि दोनों तरीके की होती है लेकिन
चलें। आयशा कह रही है हाँ तो अजान से क्या परेशानी है? भूतों शौतों को होती है। भूतों शूतों यार
भूतों और शैतानों को होती है। इनको ये बताया गया है इनको ये बताया गया है कि जब कुरान पढ़ते हैं ना, जब आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं तो शैतान जो है ना चीखें मारता हुआ भाग जाता है।
रसूल हाँ पाद मारता हुआ नहीं वो एक वो पाता हुआ भी भाग जाता वो कौन सी है? <laughs> वो भी एक हदीस है शैतान पाता हुआ भाग जाता है।
अभी अभी आयशा खान आप ऐसा करें, आप आएँ, आप कुरान पढ़ पढ़ आप पढ़ के सुनाएँ, हम बड़े प्यार से आपकी सुनते रहेंगे, हमें कुछ भी नहीं हमें आग नहीं लगेगी, कुछ भी नहीं होगा।
आए जरा। हाँ हाँ ये रही मिल गई मिल गई।
<laughs>
आयशा ये क्या हो गया शैतान का पाद? सुनन नसाई की 670वीं हदीस के मुताबिक कि जब भी अजान दी जाती है तो शैतान फौरन भाग खड़ा होता है ज़ोर ज़ोर से लाउडली पाद मारता हुआ भाग जाता है ताकि उसको अजान की आवाज़ ना आए।
यानी कि या
यार आयशा क्या यार तुम लोग क्या लोग हो यार? इतनी अरसे से हमें सुन रही हो फिर भी। अच्छा शैतान पाता हुआ भागता तो क्या शैतान के पाद की बू आती है या नहीं आती?
आवाज़ भी आनी चाहिए ना, वो देखिए ना लाउडली लिखा हुआ है, तो एट लीस्ट आवाज़ तो आए लेकिन हमें तो आज तक कोई कोई आवाज़ नहीं आई।
आज तो आए ना। नीचे से शैतान पड़ुम पड़ुम करता हुआ जा रहा है। ये फिर वही जंगल में मोर नाचा किसने देखा फिर ये अपनी अपनी हवाएँ मारते रहते हैं पड़ुम पड़ुम।
<laughs> आप ये देखें, हर बंदे के साथ अगर शैतान जुड़ा हुआ है और दिन में 5 टाइम अज़ानें दुनिया में तो हर वक़्त गूँजनी चाहिए भड़ुम, भड़ुम, भड़ुम।
हाँ हर वक्त वो पता चले साइंसदान परेशान हैं। पिछले चौदह सौ सालों से वो वो जब नील आर्मस्ट्रांग जो ऊपर गया ना वो उस, उसको पता नहीं क्या कहते हैं वो फ्लैशेस आते थे। वो फ्लैशेस उसको नज़र आए। ये बड़ा एक वो मिस्ट्री थी पता नहीं मैंने डॉक्यूमेंट्री देखी थी पता नहीं वो मिस्ट्री सॉल्व हुई है कि नहीं हुई। तो नील आर्मस्ट्रांग जितने भी एस्ट्रोनॉट्स थे वो फ्लैशेस रैंडम फ्लैशेस देखते थे स्पेस में कि वो उसकी क्या वजह है मुझे नहीं पता उसकी क्या वजह थी।
हुँ।
तो उसी तरह ना शैतान परेशान है <laughs> साइंसदान परेशान है कि ये रैंडमली पड़ुम पड़ुम पड़ुम।
ये कमरे में कोई भी ये पड़ों की आवाज़ कहाँ से आ रही? साइंसदान परेशान है कि ये क्या है? और ये आवाज़ें तब आती हैं जब मौलवी साहब चीखें मार रहे होते हैं लाउड स्पीकर में। ये सिर्फ़ उन कंट्रीज़ में आती है। ये मिस्ट्री है, समझ नहीं आ रही है पड़ुम पड़ुम कहाँ से आ रही है। <laughs> तो ये मोमनों के कारनामे ऐसे ही हैं। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे पेपैल या Patron पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।